जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप लोग आज के एक नए वीडियो में। आज के इस Bihar GK के वीडियो में बहुत से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर का सॉल्यूशन देखेंगे, कौन सा क्वेश्चन का क्या आंसर होगा इस वीडियो में जानेंगे। और ये सारे क्वेश्चन आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि बहुत से क्वेश्चन ऐसे हैं जो कि पहले प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन पेपर है उसमें आ चुके हैं और उससे मैंने सारे क्वेश्चन आंसर को उठाए हैं। तो आप लोग वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना और हर एक क्वेश्चन का करेक्ट आंसर अच्छे से समझने की कोशिश करना। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करेंगे। तो इस वीडियो में आपका पहला क्वेश्चन हो जाएगा, बिहार में बलथर मिट्टी की प्रमुख फसल है, यानी कि बलथर मिट्टी की बिहार में प्रमुख फसल कौन सी है। तो यहाँ पर आपके ऑप्शन होंगे, ऑप्शन ए अरहर, ज्वार, बाजरा, ऑप्शन बी गेहूँ, ईख, कपास, ऑप्शन सी अरहर, धान, जूट, ऑप्शन डी जूट, धान, मक्का। और इन ऑप्शन में से जो आपका सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन बी गेहूँ, ईख, कपास, जो कि बलथर मिट्टी की प्रमुख फसल होती है। चलिए अपना अगला क्वेश्चन देखेंगे और यहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर टू होगा, बिहार में शहरों की संख्या वर्तमान वर्तमान में कितना है, यानी कि बिहार में जितने भी शहर हैं उनमें से शहरों की संख्या टोटल कितनी है वर्तमान समय में। तो आपके ऑप्शन होंगे ऑप्शन ए दो सौ तीस, ऑप्शन बी एक सौ पच्चीस, ऑप्शन सी एक सौ उनतीस, ऑप्शन डी एक सौ उनचालीस। और इस ऑप्शन में से आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी एक सौ उनचालीस। वर्तमान में बिहार में शहरों की संख्या एक सौ उनचालीस है। चलिए अपना अगला क्वेश्चन देखेंगे और यहाँ पर आपका अगला क्वेश्चन हो जाएगा, बिहार के किस जिले में गैलेना पाया जाता है, यानी कि कौन से ज़िले में गैलेना पाया जाता है बिहार में। तो आपके ऑप्शन होंगे option A Rohtas, option B Nalanda, option C Banka, option D Gaya. और आपका जो सही जवाब होगा ऑप्शन सी बांका, बांका इसका सही जवाब होगा। चलिए अपना अगला क्वेश्चन देखेंगे और यहाँ पर आपका अगला क्वेश्चन हो जाएगा, उत्तर नौपाषाण काल से संबंधित सामग्री बिहार के किस स्थान से मिली है। आपके ऑप्शन हो जाएंगे option A Vaishali, option B Chirand, option C Buxar, option D Sonpur. और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी चिरांद, चिरांद। चलिए अपना अगला क्वेश्चन देखेंगे और यहाँ पर आपका अगला क्वेश्चन हो जाएगा, बिहार में लगनी राग किस अवसर पर गाया जाता है। और यहाँ पर आपके ऑप्शन हो जाएंगे ऑप्शन ए दिवाली के त्यौहार पर, ऑप्शन बी विवाह के अवसर पर, ऑप्शन सी अंतिम संस्कार के समय, ऑप्शन डी जन्मोत्सव पर। और आपका जो सही जवाब होगा ऑप्शन बी विवाह के अवसर पर, विवाह के अवसर पर लगनी राग गाया जाता है। चलिए अपना अगला क्वेश्चन देखेंगे और यहाँ पर आपका अगला क्वेश्चन हो जाएगा, लोकनायक लोकनायक जयप्रकाश नारायण का जन्म कहाँ हुआ। तो यानी कि जो लोकनायक है जयप्रकाश नारायण, उनका जन्म कहाँ हुआ था। आपके ऑप्शन होंगे option A Patna, option B Saran, option C Siwan, option D Chhapra. और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी छपरा, छपरा में हुआ था। चलिए अपना अगला क्वेश्चन देखेंगे।
और यहाँ पर आपका अगला क्वेश्चन हो जाएगा, चावल उत्पादन करने में बिहार का देश में कौन सा स्थान है? यानी कि चावल उत्पादन में बिहार का देश में कौन सा स्थान है? आपके ऑप्शन हो जाएंगे ऑप्शन ए पंचम, ऑप्शन बी तृतीय, ऑप्शन सी द्वितीय, ऑप्शन डी चतुर्थ। यानी कि पहला, तीसरा, दूसरा, चौथा आपके ऑप्शन है। तो आपका जो सही जवाब होगा ऑप्शन ए पंचम, यानी कि पांचवा स्थान है देश में बिहार का चावल उत्पादन के क्षेत्र में। चलिए अपना अगला क्वेश्चन देखेंगे और यहाँ पर आपका अगला क्वेश्चन हो जाएगा, बिहार में महात्मा गांधी सेतु किस नदी पर बना हुआ है? यानी कि जो महात्मा गांधी सेतु है बिहार में किस नदी पर बना हुआ है? तो आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए गंगा नदी, गंगा नदी के किनारे पर बना हुआ है। चलिए अपना अगला क्वेश्चन देखेंगे। आपका अगला क्वेश्चन हो जाएगा यहाँ पर, बिहार के किस जिले में बहुरंगी ग्रेनाइट पाया जाता है? यानी कि बिहार के कौन से जिले में बहुरंगी ग्रेनाइट पाया जाता है? आपके ऑप्शन हो जाएंगे option A Jamui, option B Banka, option C Nawada, option D Kaimur. और आपका जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी कैमूर, कैमूर उसका सही जवाब होगा। चलिए अपना अगला क्वेश्चन देखेंगे और यहाँ पर आपका अगला क्वेश्चन हो जाएगा, बिहार राज्य फुटबॉल संघ की स्थापना कब हुई? तो इस क्वेश्चन के ऑप्शन होंगे उन्नीस सौ छिहत्तर, उन्नीस सौ छियासी, उन्नीस सौ अठहत्तर, उन्नीस सौ छियानवे। और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी उन्नीस सौ छियासी, उन्नीस सौ छियासी में हुआ था। चलिए अपना अगला क्वेश्चन देखेंगे और यहाँ पर आपका अगला क्वेश्चन हो जाएगा, छठ पूजा में किसकी पूजा होती है? तो छठ पूजा में किसकी पूजा होती है? आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी सूर्यदेव, सूर्यदेव की पूजा होती है छठ पूजा में। चलिए आपका अगला क्वेश्चन देखेंगे। यहाँ पर अगला क्वेश्चन होगा, किस वर्ष जयप्रकाश रोजगार गारंटी योजना शुरू हुई थी? तो ये योजना कब शुरू हुई थी? आपके इन ऑप्शन में से सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी दो हज़ार दो, दो हज़ार जो, सॉरी, दो हज़ार दो इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए अपना अगला क्वेश्चन देखेंगे और यहाँ पर आपका अगला क्वेश्चन हो जाएगा, बिहार में स्लेट का उत्पादन किस जिले में सर्वाधिक होता है? तो बिहार में स्लेट का उत्पादन सर्वाधिक कौन से जिले में होता है? आपके इन ऑप्शन में से सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी मुंगेर, मुंगेर इसका सही जवाब है। चलिए अपना अगला क्वेश्चन देखेंगे। आपका अगला क्वेश्चन होगा, बिहार की राजधानी कहाँ है? तो बिहार की राजधानी कहाँ है? आपका इन ऑप्शन में से सही जवाब क्या होगा आपको हमें कमेंट करके बताना है। इन ऑप्शन को आप ध्यान से देख लीजिए, इनमें से कौन सा करेक्ट आंसर है आप हमें कमेंट करके इसका सही आंसर बता दीजिएगा। चलिए अपना अगला क्वेश्चन देखेंगे और यहाँ पर आपका अगला क्वेश्चन होगा, बिहार राज्य में उर्दू को दूसरी राजभाषा का दर्जा किस वर्ष दिया गया? तो इन ऑप्शन में से आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी 2002 में, 2002 इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए अपना अगला क्वेश्चन देखेंगे और यहाँ पर आपका अगला क्वेश्चन हो जाएगा, निम्नलिखित में से किसे बिहार का राजकीय मछली घोषित किया गया है? तो आपके इन ऑप्शन में से आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए देसी झींगा को, देसी झींगा बिहार की राजकीय मछली के रूप में घोषित किया गया है। चलिए अपना अगला क्वेश्चन देखेंगे।
आपका अगला क्वेश्चन हो जाएगा, निम्नलिखित में से कौन बिहार राज्य के वर्तमान राज्यपाल है? तो इन ऑप्शन में से आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी फागू चौहान। फागू चौहान इसका सही जवाब है। यहाँ पर आपका अगला क्वेश्चन हो जाएगा, बिहार की सबसे बड़ी परियोजना कौन सी है? तो बिहार की सबसे बड़ी परियोजना है ऑप्शन बी गंडक परियोजना। ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा, गंडक परियोजना। चलिए अपना अगला क्वेश्चन देखेंगे और यहाँ पर आपका अगला क्वेश्चन हो जाएगा, बिहार में शेर शाह का मकबरा कहाँ स्थित है? तो बिहार में शेर शाह का मकबरा स्थित है option A Sasaram. Option A Sasaram आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अपना अगला क्वेश्चन देखेंगे और यहाँ पर आपका अगला क्वेश्चन होगा, बिहार का उत्तर से दक्षिण लंबाई कितनी है? तो बिहार का उत्तर से लेकर दक्षिण तक टोटल लंबाई कितनी है? तो आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी 345 किलोमीटर। 345 किलोमीटर इसका सही जवाब हो जाएगा। चलिए अपना अगला क्वेश्चन देखेंगे और यहाँ पर आपका अगला क्वेश्चन हो जाएगा, वर्ष 2008 में बिहार में बाढ़ से प्रभावित जिलों की संख्या थी, यानी कि कितनी संख्या थी वर्ष 2008 में बिहार में आए बाढ़ से प्रभावित जिलों की? तो आपके ऑप्शन होंगे ऑप्शन ए तेरह, ऑप्शन बी पंद्रह, ऑप्शन सी बारह, ऑप्शन डी उन्नीस और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी उन्नीस। उन्नीस जिले थे जो कि बाढ़ से प्रभावित हुए थे 2008 में आए बाढ़ से। चलिए अपना अगला क्वेश्चन देखेंगे और इसी के साथ यहाँ पर क्वेश्चन समाप्त होते हैं और इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नहीं होंगे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए मिलेंगे एक नए वीडियो में।